हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। आज मैं आलू सैंडविच की रेसिपी लेके आ गई हूँ। इंग्रेडिएंट्स कुछ ऐसे हैं, चलिए देख लेते हैं रेसिपी। वन स्पून लेंगे मस्टर्ड ऑयल, उसके बाद ऐड करेंगे हरी मिर्च कटी हुई, ज़रा मैं मोटा मोटा काट के ली हूँ। यहाँ कुछ करी पत्ता मैं ऐड कर रही हूँ। मैं जीरा यहाँ नहीं ऐड की हूँ क्योंकि बेटे को नहीं पसंद है सैंडविच में जीरा, इसलिए मैं स्किप की हूँ। आप ऐड कर सकते हो। यहाँ बारीक कटा हुआ दो से तीन प्याज मैं ले ली हूँ, बारीक कटा हुआ। हल्का सा हल्दी डालेंगे, हाफ स्पून से भी कम। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। कैच का यहाँ थोड़ा मैं चाट मसाला यूज़ करूँगी। हाफ कटोरी में मटर ले ली हूँ। आप यहाँ पे पनीर का भी यूज कर सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे। दो चीज़ मैं ऐड की हूँ तो नमक उसी हिसाब से लिए हैं। अब इसको ढक के कुछ देर पकाएंगे क्योंकि मटर सॉफ्ट हो जाए। बहुत इजी रेसिपी है। इसको ढक के और पकाएंगे जब तक मटर बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। मैं साढ़े सात सौ ग्राम उबले हुए आलू ले ली हूँ। मैं सात आठ लोगों के लिए बना रही हूँ सैंडविच। आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग बनाइएगा। यहाँ पे धनिया पत्ती मैं कुछ ऐड कर दूँगी। अगर फ्रिज में आपका बॉयल आलू है और ब्रेड है तो फटाफट बच्चों के लिए टिफ़िन के लिए भी बन जाएगा और ऐसे भी आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। मैं वाइट ब्रेड का यूज़ कर रही हूँ, ग्रीन चटनी लगाएंगे। यहाँ पे आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे टमाटो केचप लगा लूँगी एक ब्रेड पे। एक पे ग्रीन लगाना है, एक पे रेड, मतलब टमाटो केचप लगा लिए। जो स्टफिंग अच्छे से फिल कर लेंगे। उसके बाद हाथ के सहायते से इसको अच्छे से दबाएंगे। सारे ब्रेड को ऐसे ही कर लेना है, बना लेना है। तवा पे लगाएंगे कुछ रिफाइंड ऑयल। आप घी का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हाथ के सहायते ऐसे दबा देंगे। आप यहाँ तीन भी ब्रेड रख के बना सकते हैं, मैं दो रख के बना रही हूँ। थोड़ा सा इस पे लगाएंगे रिफाइंड ऑयल। देखिए कलर कितना अच्छा आया है ब्रेड का। पलटा के सहायते से दबा लेंगे, दोनों तरफ से बहुत अच्छे से सिक जाएगा। देखिए कलर कितना अच्छा आया है सिक के। चलिए दूसरा भी ब्रेड सैंडविच सेक लेते हैं।
फाइनली कलर देखिए इसका कितना अच्छा आया है, एकदम करारा, बहुत टेस्टी बना है। फाइनल लुक देखिए। I hope कि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए।